हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है techvilla में। मैं हूं आपका दोस्त एंड दोस्त टेक्निकल शशांक। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं phonepe wallet से पैसे कैसे निकालें। दोस्तों, इसमें अभी क्या है, फ़ोन पे में बहुत से लोगों को प्रॉब्लम आ रहा है कि पैसे निकालने में दिक्कत आ रही है। तो मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में कि फ़ोन पे से आपको जो है पैसा निकाल के अपने Bank account में कैसे ट्रांसफ़र करना है, ये हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। सबसे पहले आप चले जाइए अपने फ़ोन पे में। दोस्तों, सबसे टॉप कॉर्नर में आपको एक क्वेश्चन मार्क दिख रहा होगा, जो हेल्प का ऑप्शन है, उस पर जाके आपको क्लिक कर दीजिए। करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन आएंगे, इसमें से नीचे आप एक ऑप्शन देखेंगे, थोड़ा सा इसको नीचे करिए, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आएगा wallets and PhonePe gift card, इस पर क्लिक करिए। इसके बाद में आएगा phonepe wallet का ऑप्शन, इस पर क्लिक करिए। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसमें ऐसा प्रोसेस बनाया गया है कि आप अपने जो वॉलेट का पैसा है वो किसी न किसी रिचार्ज या किसी न किसी शॉपिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं, उसको आप अपने Bank account में ट्रांसफ़र नहीं करते हैं, फ़ोन पे ये आपसे बोलता है। लेकिन एक तरीका है, वो तरीका ये है कि आपका जो वॉलेट है फ़ोन पे का, उसको अगर आप बंद कर देते हैं तो वो आपका जो पैसा उसके अंदर में डला हुआ है वो आपका जो अकाउंट लिंक है फ़ोन पे से उसमें ट्रांसफ़र हो जाता है। तो यहाँ पर आप देखते देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, how do I close my PhonePe wallet का ऑप्शन, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पे आपको सारी कंडीशन दी हुई हैं, इनको अच्छे से पढ़ लीजिएगा कि एक बार अगर आप इसको डीएक्टिवेट कर देते हैं, क्लोज़ कर देते हैं तो आप एक्टिवेट नहीं कर पाएंगे। लेकिन आपको इसके अंदर में जो भी चीज़ें, आपका जो कैशबैक आता है, जो भी आता है, वो आप वॉलेट में डाल सकते हैं और उसको बाद में उसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये एक अच्छी चीज़ है इसके अंदर में। इसके बाद में दोस्तों नीचे जो इसमें आपको अगर कोई चार्जेस वगैरह लगने हैं तो मैं आपको बता दूं इसमें कोई भी चार्जेस नहीं है दोस्तों। अगर आप अपना वॉलेट क्लोज़ करते हैं तो इसमें कोई भी चार्जेस नहीं है। अब आपको यहाँ पे नीचे क्लोज़ वॉलेट उस पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद ऊपर आप देख सकते हैं रिफंडेबल जो बैलेंस है ऊपर वो आपका हंड्रेड या जो भी आपका वॉलेट में अमाउंट होगा वो दिखेगा। यहाँ पे आपको तीन चार ऑप्शन में से एक चूज़ करना है कि आप क्यों जो है वॉलेट को बंद कर रहे हैं। तो यहाँ पे विड्रॉ वॉलेट बैलेंस डाल दीजिए या जो भी आप लिखना चाहते हैं, अनहैप्पी या जो भी चीज़ें है ना। ये करने के बाद में नीचे कंफर्म एंड डीएक्टिवेट वॉलेट का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं ये आपसे फिर से कंफर्म करेगा कि are you sure you want to deactivate your wallet, और आपको डीएक्टिवेट वॉलेट पर फिर से आपको जो है क्लिक कर देना है। तो हम जैसे ही क्लिक करते हैं ये आपसे पूछेगा do you want to able to reopen, मतलब आप इसको फिर से ओपन नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर क्योंकि आपका अमाउंट अगर आपको ट्रांसफ़र करना है तो आपको यस पे ही क्लिक करना है और जैसे ही आप यस में करते हैं आपके अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र हो जाएगा और आपको मैसेज वहाँ से आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से जो है आपको ये अपना जो फ़ोनपे का वॉलेट का पैसा है वो अपने Bank account में ट्रांसफ़र करना है। I hope दोस्तों आपको ये काम का होगा वीडियो।